हेलो एवरीवन, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है gk ocean YouTube channel पर। I welcome you all to GK Ocean YouTube channel. और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो सेशन में हम लोग weekly current affair की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए पार्ट थ्री को डिस्कस करेंगे। इससे पहले part one and part two channel पर ऑलरेडी अपलोडेड है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और इसकी प्लेलिस्ट भी क्रिएट की गई है। अगर आप चाहें तो उन वीडियोज़ को ज़रूर देखेगा। देखिए उनतीस, तीस, इकतीस मई का कुछ इंपॉर्टेंट current affair के क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करेंगे। उसके बाद वन जून से सेवन जून तक के वीडियो को कवर किया जाएगा आगे। ठीक है, डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने gk ocean YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर भी करें। तो चलिए हम लोग अपना पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, वह राज्य सरकार जिसने हाल ही में कहा कि वह जल्द ही राज्य स्वास्थ्य पंजी के माध्यम से अपने सभी नागरिकों के स्वास्थ्य डेटाबेस को बनाए रखने के लिए एक परियोजना शुरू करेंगे। आपके सामने चार ऑप्शन दे रखा है, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और मध्य प्रदेश। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, कर्नाटक। ठीक है, देखिए यहाँ पे बात की जाए मध्य प्रदेश की तो इसकी कैपिटल है भोपाल और सोयाबीन के उत्पादन में मध्य प्रदेश नंबर वन पर आता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपके सामने, विश्व भूख दिवस वर्ल्ड हंगर डे जिस दिन मनाया जाता है वो आपको डेट बतानी है। आपके सामने चार ऑप्शन दे रखा है, तो ये मनाया जाता है अट्ठाईस मई को। आप लोग एक फैक्ट याद कर लीजिएगा, जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स जारी किया गया था दो हज़ार उन्नीस में, उसमें भारत की रैंक आई थी वन ज़ीरो टू यानी कि वन हंड्रेड एंड टू। और इकतीस मई को मनाया जाता है तंबाकू तंबाकू निषेध दिवस। ठीक है, ये भी आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, हाल ही में कहाँ स्थित परहोन ज्वालामुखी को विश्व का सबसे गर्म और बड़ा ज्वालामुखी घोषित किया है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, हवाई। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा, इस क्वेश्चन के आने के चांसेस ज़्यादा हैं। अगर आप चाहें तो WhatsApp group and Telegram channel से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, और आप वहाँ पर इस वीडियो का पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद कर लेना है इससे रिलेटेड। देखिए इससे पूर्व इसके पास स्थित माउना लोआ को सबसे बड़ा ज्वालामुखी माना गया था। ठीक है, आपको नाम याद कर लेना है। यूनिवर्सिटी ऑफ हाईवे हवाई के शोधकर्ताओं की एक टीम ने एक ज्वालामुखी का आकार जानने के लिए इसके नीचे पानी मौजूद पत्थरों का रासायनिक विश्लेषण किया। इसके अलावा परहोन ज्वालामुखी के आकार का पता लगाने के लिए उसके नीचे मौजूद समुद्र तल का सर्वे भी किया गया। ठीक है, और इस सर्वे में पाया गया कि समुद्र के नीचे स्थित यह ज्वालामुखी माउना लोआ से आकार में तीन गुना बड़ा है। ठीक है, यह लगभग एक सौ इकहत्तर फीट लंबा और छप्पन मील चौड़ा है। यह लगभग पूरी तरह से जलमग्न है। ठीक है, और इस इसकी सिर्फ दो एक सौ सत्तर फीट ऊंची चोटियां ऊपर दिखाई देती हैं। ठीक है, और इन दोनों चोटियों की खोज अट्ठारह सौ बीस ईस्वी में अमेरिका के वेलिंग शिप ने की थी। ये सारे फैक्ट आपको अच्छे से याद कर लेना इंपॉर्टेंट है, सभी फैक्ट इनसे क्वेश्चन आने के चांसेस हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, 27 मई 2020 को कौन न्यू डेवलपमेंट बैंक के नए अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा मार्कोस ट्राइजो, ठीक है, option number C is our correct answer. कुछ आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट याद कर लेने हैं। देखिए, उनका कार्यकाल 7 जुलाई 2020 से प्रारंभ होगा और इस पद पर वो भारत के के वी कामत का स्थान लेंगे, ठीक है। इसके सा, इसके साथ ही भारत के अनिल किशोरा एन डी बी के उप, उपाध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं और कुछ इंपॉर्टेंट आपको ये सारे फैक्ट याद कर लेने हैं, ठीक है। या एनडीबी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद कर लेना है, ठीक है। यह उभरती अर्थव्यवस्थाओं के समूह ब्रिक्स द्वारा स्थापित किया एक वित्तीय संगठन है। इसकी स्थापना 14 जुलाई 2014 को हुई थी और इसका मुख्यालय शंघाई यानी कि चीन में है। चीन की सबसे बड़ी सिटी भी शंघाई ही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय शांति सैनिक दिवस कब मनाया जाता है? आपके सामने चार ऑप्शन दे रखा है और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा 29 मई को, ठीक है। कुछ फैक्ट आपको याद कर लेने हैं। देखिए, इसका थीम क्या था? Women in peace keeping, a key to peace. पहला संयुक्त राष्ट्र शांति मिशन 24 मई 1948 को स्थापित किया गया था। यह दिवस मनाने का उद्देश्य संयुक्त राष्ट्र शांति मिशन के अधीन कार्यरत शांति सैनिकों को शांति स्थापित करने हेतु उनके प्रयासों को याद किया जाता है, ठीक है। पहली बार यह दिवस 2003 में मनाया गया था। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय माउंट एवरेस्ट दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 29 मई को। ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा यहाँ पे सही आंसर। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद कर लेने हैं। 29 मई 2020 को संपूर्ण विश्व में अंतर्राष्ट्रीय माउंट एवरेस्ट दिवस मनाया गया। उल्लेखनीय है कि 29 मई उन्नीस सौ तिरपन को नेपाल के तेनजिंग नार्गे शेरपा और न्यूजीलैंड के एडमंड हिलरी पहली बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़े थे, ठीक है। नेपाल ने वर्ष 2008 से इस दिवस को मनाने का निर्णय लिया जब महान पर्वतारोही एडमंड हिलेरी का निधन हुआ था। यह दिवस काठमांडू और एवरेस्ट क्षेत्र में विशेष कार्यक्रम के साथ मनाया जाता है और एवरेस्ट पर्वत समुद्र तल से ऊंचाई के अनुसार विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत है। आपको ये याद कर लेना है 8848। और इसे नेपाल में सागर माथा तथा तिब्बत में चोमोलुंगमा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, 27 से 29 मई 2020 के मध्य सेना के कमांडरों का सम्मेलन कहाँ पर संपन्न हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हो जाएगा भारत की राजधानी दिल्ली में, नई दिल्ली में, ठीक है। ऑप्शन डी हो जाएगा हमारा सही आंसर। अगला प्रश्न आपके सामने, किस राज्य, एक सेकेंड वेट, किस राज्य सरकार ने हर हाथ हो काम, हर घर में रोजगार सिद्धांत के साथ प्रवासी श्रमिकों के लिए मिशन शुरू किया है? तो ये है मध्य प्रदेश, ठीक है। भारत का सेंट्रल स्टेट कहा जाता है, भारत का दिल भी कहा जाता है मध्य प्रदेश को। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि सोयाबीन के उत्पादन में मध्य प्रदेश नंबर वन पर है। जनसंख्या के मामले में उत्तर प्रदेश फर्स्ट नंबर पर है, एरिया के मामले में राजस्थान सबसे बड़ा स्टेट है भारत का, ठीक है। ऑप्शन वन हो जाएगा हमारा सही आंसर। नाइन्थ क्वेश्चन है आज का, केंद्र सरकार ने हाल ही में किस राज्य में कोणार्क सूर्य मंदिर के पूर्ण सौरकरण के लिए एक योजना शुरू की है? उड़ीसा, राजस्थान, पंजाब या तमिलनाडु। तो यहाँ पे उड़ीसा हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर। आज का हमारा आखिरी प्रश्न है, विश्व इस्पात संघ ने विश्व स्टील रिपोर्ट जारी की है जिसमें भारत में क्रूड स्टील के उत्पादन में कितने प्रतिशत की कमी आई है? आपके सामने चार ऑप्शन है, यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 65%। तो ये थर्ड पार्ट था weekly current affair का। आई होप वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हो। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you.